आप सबको मेरा नमस्कार। अभी हम लोग क्लास नाइन्थ हिंदी में ek kutta aur ek maina, जिसके राइटर जो हैं हजारी प्रसाद द्विवेदी जी हैं, के बहुत ही इंपॉर्टेंट MCQs देखेंगे। साथ में आप लोग जरूर ध्यान दीजिएगा, चार पांच क्वेश्चन मैं आपसे पूछूंगा, आप उसका आंसर कमेंट में बताइएगा। पहला क्वेश्चन है कि गुरुदेव किनसे डरे डरे रहते थे? इसका उत्तर है कि गुरुदेव जो है ना वो दर्शनार्थियों से डरे डरे रहते थे, तो इसका ऑप्शन टू करेक्ट हो जाएगा। सेकेंड क्वेश्चन है कि प्रगल्भ का अर्थ है, ठीक है, तो ये क्वेश्चन मैं आप लोगों के लिए छोड़ रहा हूँ, आप लोग कमेंट करके बताइएगा इसका अर्थ क्या होता है। अब क्वेश्चन नंबर थर्ड है कि ek kutta aur ek maina कैसा लेख है? तो ek kutta aur ek maina जिन्होंने पढ़ा है वो अच्छे से जानते हैं कि एक निबंध प्रकार का लेख है, तो इसका ऑप्शन फर्स्ट करेक्ट हो जाएगा, निबंध। उसके बाद आगे देखिए कि किसके चिताभस्म के कलेश के पास कुत्ता थोड़ी देर चुपचाप बैठा रहा? तो जो है ना श्री गुरुदेव जी हैं, रविन्द्रनाथ टैगोर जी, उनके चिताभस्म के कलश के पास कुत्ता जो है ना थोड़ी देर चुपचाप बैठा रहा, तो इसका ऑप्शन जो है फोर्थ का आंसर फर्स्ट हो जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है, वह आंखें मूंद कर अपने रोम रोम से उस स्नेह का अनुभव करने लगा, यहाँ किसका उल्लेख है? तो यहाँ पे गुरुदेव जो है ना कुत्ते का उल्लेख कर रहे हैं, तो इसका ऑप्शन सेकंड करेक्ट हो जाएगा, कुत्ते का। क्वेश्चन नंबर सिक्स है कि गुरुदेव को किसे छोड़कर कहीं अन्यत्र जाने का मन किया? यहाँ पे किसे लिखा है, किसे होगा ये? तो यह है शांति निकेतन को, जो गुरुदेव के द्वारा स्थापित विश्वविद्यालय है, तो इसका ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन है कि एक मूक हृदय कवि ने किसके लिए प्रयुक्त किया है? तो यहाँ ये प्रश्न जो है मैं आप लोगों के लिए छोड़ रहा हूँ, कमेंट करके बताइएगा कि मूक हृदय कवि ने किसके लिए प्रस्तुत किया है। क्वेश्चन एट है कि ek kutta aur ek maina पाठ किस विधा में लिखा गया है? तो हम अच्छे से समझ चुके हैं कि यह जो है ना निबंध विधा में लिखा गया है, तो इसका ऑप्शन सेकंड करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन है कि शुरू शुरू में लेखक गुरुदेव से किस भाषा में बात करते थे? तो गुरुदेव से वो बांग्ला भाषा में बात करते थे, तो इसका ऑप्शन थर्ड करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन टेन है, गुरुदेव सुबह कहाँ टहलने के लिए निकला करते थे? तो गुरुदेव जो है ना सुबह अपने बगीचे में टहलने के लिए निकला करते थे, तो इसका ऑप्शन थर्ड करेक्ट हो जाएगा, अपने बगीचे में। अब क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखिए कि हजारी प्रसाद द्विवेदी द्वारा लिखित इस निबंध में किस किस पशु पक्षी का उल्लेख हुआ है? तो इसका ऑप्शन आप लोग पढ़ लीजिएगा। ऑप्शन है कुत्ते का, नैना, मैना का, कौवे का, है ना, सब प्रिंटिंग मिस्टेक है, उसको ध्यान मत दीजिएगा, ये मैना है और कुत्ते कौवा है। और फोर्थ है उपयुक्त तीनों का। तो आप कमेंट करके जरूर बताइएगा कि इसका उत्तर क्या होगा, ठीक है। उसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर यहाँ पे ट्वेल्व है कि गुरुदेव का चिता भस्म किस जगह से आश्रम में लाया गया? तो गुरुदेव का जो चिता भस्म है ना, वो कोलकाता से जो है ना आश्रम में लाया गया। तो इसका ऑप्शन फोर करेक्ट हो जाएगा, कोलकाता। अब आगे देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टीन है कि किसकी कविता पढ़कर लेखक को मैना की करुण मूर्ति दिखाई पड़ती है? तो देखिए इसका उत्तर क्या हो जाएगा, गुरुदेव रविन्द्रनाथ टैगोर जी की कविता पढ़कर लेखक को जो है ना मैना की करुण मूर्ति दिखाई पड़ती है। ठीक है, उसके बाद क्वेश्चन नंबर हम लोग फोर्टीन पे चलते हैं कि रविन्द्रनाथ टैगोर द्वारा स्थापित विश्वविद्यालय का क्या नाम है? मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ, आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। क्वेश्चन फिफ्टीन है, अस्तगामी से आप क्या समझते हैं? तो अस्तगामी का मतलब होता है डूबता हुआ, है ना, तो इसका ऑप्शन सेकंड करेक्ट हो जाएगा, डूबता हुआ। अब क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है कि पाठ के आधार पर बताओ कि लेखक ने किसे सर्वव्यापक कहा है। तो पाठ के आधार पर हम जानते हैं कि लेखक ने मैना को जो है ना, सॉरी कौवा को जो है वो सर्वव्यापक कहा है, तो इसका ऑप्शन थर्ड करेक्ट हो जाएगा, कौवा। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है कि निम्नलिखित में से कौन सी रचना हजारी प्रसाद द्विवेदी जी की नहीं है? तो इसमें से जो रचना कादम्बरी जो है ना ये उनकी नहीं है, बाकी बाणभट्ट की आराम कथा, पुनर्वा और कल्पलता, ये सब उनकी रचनाएं हैं। क्वेश्चन एट्टीन है कि प्राण पण से आप क्या समझते हैं? तो देखिए ये क्वेश्चन मैं आप लोगों के लिए छोड़ दे रहा हूँ, आप लोग कमेंट करके बताइएगा इसका उत्तर क्या होगा। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है कि गुरुदेव के चिताभस्म के साथ कुत्ता किस भाव के साथ गया? तो बहुत ही शांत और गंभीर भाव के साथ गया, तो इसका ऑप्शन थर्ड करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है कि हजारी प्रसाद का जन्म कब और कहाँ हुआ? तो हमने पढ़ा है कि हजारी प्रसाद का जन्म जो है ना उन्नीस सौ सात में बलिया के दुबे का उपरा गांव में हुआ। ठीक है, तो इसका ऑप्शन सेकंड करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है कि ईर्षित ईर्षत से आप क्या समझते हैं? तो ईर्षत का मतलब होता है थोड़ा भी होता है, कुछ कुछ भी होता है, आंशिक रूप से भी होता है, तो इनमें से सभी हो जाएगा, तो इसका ऑप्शन फोर करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन ट्वेंटी टू है कि आश्रम की मैना को किस चीज़ का शौक नहीं था? तो आश्रम की मैना को जो है ना उछल कूद करने का शौक नहीं था, उड़ने का शौक था, दाना चुगने का था, लेकिन उछल कूद करने का नहीं था। क्वेश्चन ट्वेंटी थ्री है, प्रचलित शब्द से उपसर्ग व प्रत्यय अलग कीजिए। तो देखिए प्रश्न आखिरी प्रश्न है जो आपके लिए छोड़ रहा हूँ मैं, आप लोग कमेंट करके बताइएगा, है ना। तो आशा करता हूँ ये वीडियो आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा फायदा करेगा इस चैप्टर को तैयारी करने में, और साथ ही साथ अगर आप आंसर सही सही देते हैं तो आपका प्रैक्टिस भी हो जाएगा। तो चलिए मिलते हैं फिर किसी दूसरे चैप्टर के साथ किसी दूसरे वीडियो में। आप लोगों ने वीडियो देखा इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you for watching.